ओए क्या हो गया यार इसे? हटो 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 भाई, बछड़ी को क्या हो गया? हट हट, हट। अरे हट जा। हाँ क्या हो गया? ये चलो अब वो बछड़ी कहाँ पे चली गई? अरे भाई साहब चलो, ए सीता, ये देखो। हाँ रुको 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 रुको, हाँ ये डरा रही है। बस भाई रात में ये मोहरम आया था और अभी सुबह में ये आया है। और भाई सुबह इस बार बढ़िया आ रहा है भाई। ये तो पत्थर ही आ गए थे, इन्हें हम साइड में डालेंगे और इस वाले को, मेन वाले को डालेंगे इस वाली जगह पर। हेलो हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे farmer choice के एक और जबरदस्त व्लॉग में। दोस्तों मेरा नाम है ram parmar और पीछे देख रहे हो हमारे गिर गाय का फार्म। भाई फार्म दिख रहा है नहीं दिख रहा है? अच्छा थोड़ा पीछे है। और भाई आज मैं क्या काम कर रहा हूँ वो मैं आपको दिखाता हूँ। भाई देखो ये अपनी सोयाबीन जिसमें मॉइस्चर आ गया था ना, तो भाई हमने इसे धूप में सुखाने के लिए डाला हुआ है। यहाँ पे आप देखो हमारी सोयाबीन डली हुई है, इधर आप देखो भाई। और आज भाई गर्मी खतरनाक है भाई, बहुत खतरनाक गर्मी है। तो भाई हमारी सोयाबीन बहुत जल्दी फिर से घर पे जाने वाली है। तो भाई कुछ दिन के लिए ही है अब ये देखो, ये देखो भाई, तो इसमें है ना सारा मॉइस्चर अब धीरे धीरे करके बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, अभी बिल्कुल गर्म हो रही है आप देखो। तो ऐसे इसका पूरा मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा। और भाई ये सोयाबीन है ना, इसमें मॉइस्चर ऐसे आ गया था कि जिस समय हम इसे निकाल रहे थे ना, उस समय भाई बारिश आ रही थी, हल्की फुल्की बारिश आ रही थी, इसकी वजह से इसके अंदर मॉइस्चर आ गया। और भाई अभी धीरे धीरे सारा मॉइस्चर ख़त्म हो चुका है और हम चलते हैं बाहर। चलो तो हम चलते हैं बाहर। और भाई इस साइड हमारी सारी गैयाओं को आप देख लो, सारी भाई खाने में लगी हुई है। और अभी हमारी सारी गैयाँ चर के आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, हमारी गैयाँ अभी चर के आ चुकी है। आज आधे घंटे पहले भाई इनने दौड़ लगा दी खुद ब खुद, और भाई यहाँ पे आ गई सारी गैया और यहाँ पे खाने लग गई है। पता नहीं अगर एक गाय दौड़ लगा देती ना तो उसके पीछे सारी गैया भाई आंख बंद करके दौड़ती है कि यार चलो घर का बुलावा आ गया, तो एक गई तो भाई सबके सब निकल जाती है। इसी वजह से जब गाय बच्चा देती है ना तो उस पर हमारा विशेष ध्यान रहता है कि यार ये कहीं भगी तो इसके पीछे सारी गैया चली जाएगी और एक घंटे में ही आ जाती है भाई, कभी-कभी तो ऐसा भी देखने को मिल जाता है। तो भाई आ, अभी देखो हमारा नंदी भी यहाँ पे बीच में ही है। और आज है ना, आज वाले व्लॉग में मैं बताऊंगा भाई, देखो देखो ये देखो भाई यहाँ पे अंधेरा ज़्यादा हो गया, ऐसा लगता है क्या आपको? या मैं धूप से आया तो मुझे ऐसा कम कम दिख रहा है बाकी <laughs> हाँ ये भी हो सकता है क्योंकि मैं अभी भाई उस साइड में ख़तरनाक धूप थी तो उस साइड से इस साइड आया हूँ।
और हमारी सारी गैया भाई अभी खाने में लगी हुई है, कोई अभी कोई ज़्यादा मुझे भी भाव नहीं दे रही। यहाँ पे देखो सुरभि है और हमारे जो बगली नो है वो तो वो कहाँ पे है हमारा बगली, अच्छा वो उस साइड में है हमारा बगली वहाँ पे, वो देखो उस साइड में। और अभी हमने देखो यहाँ पे मोहरम मंगा लिया है भाई। यहाँ पे देखो क्या दिक्कत हो रही थी पता है, इतना ज़्यादा कीचड़ हो रहा था ना, और मैं इतने दिनों से बोल रहा था कि भाई ये समस्या हमें जल्दी सॉल्व करवानी पड़ेगी, जल्दी करवानी पड़ेगी, इसीलिए भाई हमने मोहरम मंगा लिया है। और भाई जब ये एक बार अपने फार्म के अंदर डल जाएगा ना, अभी अभी आपको अंदर चल के दिखाता हूँ क्या कंडीशन हो रही है। हम अंदर चलेंगे तभी आपको सही से मैं दिखा पाऊँगा। तो हम आ चुके हैं अंदर और यहाँ पे मैं आपको कंडीशन दिखाता हूँ। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये इतना ज़्यादा कीचड़ हो गया है अंदर, क्योंकि गाय दिन भर इसमें खुले में घूमती है ना। आप देखो हाथी यहाँ पे खड़ी है, अब हमारा नंदी हो गया, बड़ी बड़ी गैया हो गई, तो इसके अंदर जब घूमती है ना तब इनके वजन की वजह से ये जो मिट्टी है ये ऐसी हो जाती है। फिर थोड़ा सा बारिश अगर इसके अंदर होती है तो बारिश फिर यहाँ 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 सब में इकट्ठा हो जाती है और फिर भैया भयंकर कीचड़ हो जाता है फार्म के अंदर। तो पहले भी हमने ऐसे तो ये बहुत ठोस जगह थी, आपको पता ही होगा, गर्मी आपने हमारे गर्मी वाले व्लॉग देखे होंगे, ठंड वाले व्लॉग आपने देखे होंगे, तो उसमें आपने देखा होगा जगह कैसी है ये। मतलब ऐसी जगह नहीं है कि जल्दी कुछ ऐसा हो जाए, क्योंकि हमने यहाँ पे बहुत अच्छा भराव कर रखा था, बहुत अच्छे से जमी। अभी इसके नीचे भी अगर आप खोदोगे ना तो मोहरम ही आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि वो लेयर दब जाती है, क्योंकि ये गाय दिन भर दिन भर इधर ना उधर इधर ना उधर घूमती घूमती रहती है। अभी यहाँ पे देखो बछड़ों के साइड तो हमने ना लाल पत्थर लगा दिए थे और उस साइड में तो पूरी जगह खाली है, ताकि हमारे बछड़े इस साइड बैठ सके आराम से। अभी सारे बछड़े हमारे बहुत आराम से बैठे हुए हैं। इस साइड आप देखो, ये देखो हमारी दोनों वो काबरी बछड़ियाँ भी भाई एक साथ में बैठी हुई उधर आराम से, और वो देखो भाई वो दोनों तो वहाँ पे फिक्स ही रहते हैं। वो देखो एक बछड़ी और एक बछड़ा, और ये देखो भाई उसने देख के खड़ी हो जाती है यार, वो तो बछड़ियाँ ऐसी है कि देख के खड़ी हो जाती है। तो यहाँ पे अभी हमारा जो है ये आ चुका है मोहरम डालने के लिए। अब भाई एक बार यहाँ पे डल जाएगा ना तो भाई इतनी अच्छी कंडीशन हो जाएगी ना, क्योंकि यहाँ पे हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई थी। अभी दो तीन महीने से हम ट्राई कर रहे थे कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी मंगा लें, पर आगे से ही नहीं आ रहा था। पर भाई अब आया है अपने फार्म पे। अभी यहाँ पे देखो हमने एक दो तीन और चार ट्रॉली यहाँ पे अभी डलवाई है। भाई थोड़ा उसके अंदर कम ही आता है, आप देखो तो इसमें पहले तो बड़े पत्थर हैं और ये थोड़ा बारीक वाला है। तो पहले जो रात में जो दो ट्रॉली आई थी ना उसके अंदर तो वो भाई भर भर के लिया है बड़े वाले पत्थर, ये देखो। फिर हमने बोला इनको कहाँ पे यूज़ करेंगे, देखो अभी पत्थर कितने बड़े बड़े आ चुके हैं इसमें, ये देखो इस साइड आपको देखने को मिलेगा। ये ऐसे पत्थर हम कहाँ पे यूज़ करेंगे अपने फार्म पे। तो फिर हमने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, अगर बड़े पत्थर आ चुके हैं तो इन्हें हम अलग कर देंगे, जैसे कोई कोना हो गया या साइड में हो गया, या जहाँ पे कोई बड़ा गड्ढा है ना, जैसे यहाँ पे कुछ बड़े बड़े गड्ढे हो चुके हैं इस साइड में, तो वहाँ पे उन्हें डाल देंगे और जो छोटा है उसको ऐसे ही हम डाल देंगे। पहले हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा बड़ा बड़ा बिछा देंगे इसके ऊपर, और फिर जो छोटा है वो मोहरम इसके अंदर डाल देंगे। और भाई मोहरम इतना अच्छा फिक्स फिट हो जाएगा ना इसके अंदर, क्योंकि ये अभी ये देखो ये ऐसा हो रहा है, तो ये धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। और हमारी गैया देखो ये राधिका आ चुकी है। और भाई ये है ना मतलब खड़े होने में बहुत प्रॉब्लम होती है, यहाँ पे तो ये बिल्कुल नहीं बैठती है। ये देखो, और इस साइड तो पानी भरा हुआ है भाई, तो है ना यहाँ चलने में फिर गोबर भी अपना वेस्ट हो रहा है। देखो गोबर भी इसमें ही कर देती, सारा कुछ इसके अंदर मिक्स हो जाता है, साफ़ सफाई भी नहीं हो पाती है। और इस साइड आप देखो, इस साइड तो पूरा ख़त्म हो चुका है, मेरे पीछे आप देखो कीचड़ पूरा ख़त्म हो चुका है। और ये मेन कीचड़ हुआ है ना भाई इस इस पीछे वाले शेड की वजह से, क्योंकि ये शेड अगर नहीं होता ना तो अभी यहाँ पे भी बिल्कुल चकाचक सूख जाता भाई। पर अब क्या करो, यहाँ पे धूप आ नहीं रही है और वो कीचड़ ऐसा कि ऐसा ही है, धीरे धीरे करके सूख रहा है, पर अभी हमें ज़्यादा समय उसमें लग रहा है। और यहाँ पे देखो ये दो बछड़ियाँ कैसे आराम कर रही है, ये देखो इसको, इसका आराम बहुत बढ़िया से चल रहा है। ये देखो, हाँ उसको कोई लोड ही नहीं, आराम करो मस्त फर्स्ट क्लास। ये देखो <laughs> और ये हाथी की बछड़ी हमारी उठ चुकी है। और हाँ भाई एक गलती हमसे हो गई थी, ये जो बड़ी वाली बछड़ी आप देख रहे हो ना, ये गुन्नू की बछड़ी है। जी हाँ दोस्तों, ये गुन्नू की बछड़ी है। वो क्या हुआ, मैं जल्दी जल्दी व्लॉग में थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया, इसीलिए <laughs> ऐसा हो गया। और उसके पीछे बैठी हुई हमारी गोपी, और जो हमारी महात्मा की बछड़ी है वो ये वाली है, ये वाली। और जो बड़ी वाली बछड़ी है वो हमारी गुन्नू की है, और जैसे छोटी वाली है वो महात्मा की है। और यहाँ पे आप देख लो हमारी बाकी बछड़ियाँ यहाँ पे खाने में व्यस्त लगी हुई है। इधर आप काजल को देख लो, ये देखो काजल भी बहुत बढ़िया हो चुकी है। काजल, काजल, ये देखो ये काजल है अपनी, बहुत प्यारी और बहुत सुंदर। आप देखो हाँ, ये देखो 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 काजल, काजल, वो देखो वो चली गई, काजल उस साइड चली गई अपनी। और यहाँ पे है अपनी प्यारी सी प्यारी सी बछड़ी लाडो। अब लाडो डरती है। और ये हमारा बगलीनो है जो कि भाई अब थोड़ा सा गौशाला के अंदर रहने लगा है और इतना इतना नहीं डरता है। और ये है हमारी महात्मा, और वो रही महात्मा की बछड़ी। <laughs> तो इस तरीके से चल रहा है। चलो तो अब ये जल्दी से जल्दी काम शुरू हो जाएगा ना, तो ये सारा जो कीचड़ आप देख रहे हो ना ये पूरा ख़त्म हो जाएगा। और जब भी हम यहाँ पे करेंगे ना तो उससे पहले यहाँ पे हमें ये वाली साफ़ सफाई करनी पड़ेगी। मैं कौन सी बात कर रहा हूँ वो मैं आपको आगे चल के यहाँ पे दिखाता हूँ। तो ये जो हमने हमारी गायों को खाने के लिए रखी हुई है ना, ये हमें हटानी पड़ेगी, क्योंकि इनके नीचे आप देखो हाँ कितना ज़्यादा कचरा हो चुका है और ये पूरी गड़ चुकी है, दब चुकी है पूरी अंदर। तो इन्हें भी बाहर निकालना है हमें, और फिर हम इसके साइड में भी वही डालेंगे, और जो बड़े पत्थर हैं उनको इस तरीके से यहाँ यहाँ पे ऐसे ऐसे बिछा देंगे। दोस्तों हमारे सारे बछड़ों को तो हम यहाँ पे लेके आ चुके हैं। यहाँ पे देखो हमारे जो अभी दूध पीने वाले बछड़े हैं, इसमें कुछ बड़ी बछड़ियाँ भी है तो वो भी आ चुकी है यहाँ पे देखो। तो उस वाले जो जितने भी शेड के थे ना, जैसे देखो यहाँ पे ये काबरी आ चुकी है हमारी, और ये छोटे छोटे बछड़े और ये सब आ चुके हैं, और ये इंतज़ार कर रहे हैं कि भैया गैया कब आने वाली है। तो अब हमारी गैया को भी हम निकाल के लाएंगे, तो वहाँ पे भी चलो। और वहाँ पे भी भाई हमने है ना आज एक गलती भी कर दी है, वो भी मैं आपको बताता हूँ क्या गलती की है। तो चलो पहले तो वो बताता हूँ। और गैया अभी हमारी निकल पाएगी या नहीं निकल पाएगी वो भी देखना पड़ेगा।
तो चलो चलते हैं। देखो अब तैयारी हो ही गई है कि अब दूध निकालना है हमें। और अब देखो यहाँ पे आगे कौन कौन खड़े हैं, बिना दूध देने वाले खड़े हैं। तो अभी गैया इनको सबको भगाएगी। गेट खुलेगा या नहीं खुलेगा भैया वो देखो आप तो पहले, थोड़ा ही खुलेगा, थोड़ा सा जगह बनाओ यार यहाँ पे, नहीं तो गैया हमारी फंस जाएगी। गलती क्या हुई है भाई, ये जो मोरम था ना ये हमने यहाँ पे डलवा दिया भाई, ये गेट आधा ही खुल रहा है, आधा भी नहीं खुल रहा है। ये थोड़ा सा पत्थर बाजू करो पहले तो, थोड़ा सा भी और गेट खुल जाएगा तो अपना काम हो जाएगा। अभी है ना चार ट्रॉली आई थी, अब भाई इतना आइडिया था नहीं हमें। और जब चलो खुलेगा थोड़ा सा और, ये एक दो पत्थर, एक दो पत्थर साइड में लो रुको। ये अब भाई गेट खुला है लगभग लगभग, अब आधा गेट खुल चुका है। और अब आने वाली हमारी दूध देने वाली गैया सारी। चलो देखो यार बछड़ी बछड़ी आने के लिए कर रही है। हाँ सीता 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 आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अरे भाई क्या हुआ? अरे अच्छा उनको पता ही नहीं कि गेट अपने लिए खोला है। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये देखो, और भाई पहले आपको पता है ना एक बार क्या हुआ था, हमने ऐसा ही कुछ डाल रखा था यहाँ पे और अपनी गुन्नू ने मस्ती की थी, वो पिछले साल का है। चलो ये देखो अब धीरे धीरे करके निकल रही है हमारी गैया सारी। ये देखो लाइन चल चुकी है अपनी, धीरे धीरे करके जीत आ गई है। इधर अपनी सीता आ चुकी है, लीला आ चुकी है, राधु राधिका, वो देखो राधिका भाई पीछे से घूम के आई। हाँ ये देखो, अरे राधिका आ चुकी है। ये देखो चलो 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 महात्मा भाई, महात्मा के साइड में तीन बछड़ी आ चुकी है। चलो चलो मैं यहाँ पे हूँ, चलो चलो गायत्री, चलो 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 चलो, ए ए ए ए चलो कहाँ पे, चलो आ जाओ महात्मा। भाई महात्मा यार अंदर रुक गई यार। चलो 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 चलो, अब देखो यहाँ कितनी सारी बछड़ियाँ यहाँ पे एक जगह इकट्ठा हो गई है। ए ए ए चलो हट हट हट, अरे भाई हे बगली तू मत आ भाई, एक बछड़ी तो मैंने गलती से निकाल दी। ये देखो चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, लगाओ गेट। ये देखो भाई <laughs> तो लो ये आपकी लकड़ी पकड़ो और अब चलते हैं भाई। एक बछड़ी निकल गई यार, पता नहीं उसको अब कहाँ पे ले जाएंगे। और लीला देखो यार वहाँ पे जाके पानी पी रही है, यहाँ पे इतना पानी था फिर भी वहाँ पे जाके पी रही है। चलो चलो चलो। और ये प्याऊ है ना, हमने हमारी गायों के लिए पहले बना रखा था, जब अपने फार्म पे पहले गाय थी ना तो वो यहाँ पे पानी पी सकती थी इसलिए बनाया था। पर अभी तो यहाँ पे जो हमारे आसपास में गायें भैंस रखते हैं ना, वो यहाँ पे इस प्याऊ को यूज़ करते हैं। और चलो अब वो बछड़ी कहाँ पे चली गई? अरे भाई साहब चलो, ए सीता, ये देखो। हाँ रुको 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 रुको, हाँ ये डरा रही है, गई अब गई भाई। देखो दो बार हुआ और पीछे से इधर से महात्मा आ गई थी मेरे पीछे <laughs> तो मैं तो महात्मा और लीला के बीच में आ गया था अभी। ये कौन, ये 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 वाली थोड़ी ज़्यादा करती। चलो इनको थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत कंट्रोल में रखना जरूरी है, नहीं तो ये बाकी देखो, हाँ ये देखो, हे ये देखो हाथी की बछड़ी है ना, बिल्कुल हाथी जैसी, हाँ किसी से नहीं डरती है। उधर देखो वो बछड़ी उधर, अब बछड़ों के साथ में इसे करना पड़ेगा अभी। अब देखो, हाँ क्यों आई बेटा <laughs> ये देखो अब वो खुद आके पछता रही है, देखो और दौड़ रही है इधर से उधर, क्योंकि गैया उसे डरा रही है। अब कहाँ पे जाएगी ये? एक तो यार अंदर आया मत करो यार इनके साथ में, और फिर आ जाओ। अब देखो भाई उसको खुद को पता है कि कहाँ जाना है। अब ये कहाँ जाएगी पता है आपको? ये चली जाएगी उस साइड में जहाँ पर ये रात में रहती, उसी वाले शेड में चली जाएगी। ये देखो, ये देखो, और ये गई अंदर। तो भाई वही है पूरा कि एक तो इनके साथ में आओ मत, क्योंकि ये बड़ी गैया है और इस समय क्या है कि दूध देने का और बाटा खाने का इनको मेन वो रहता है। तो ऐसे समय में जब ये बाहर निकलती है तो थोड़ी सी एग्रेसिव हो जाती है, और यहाँ पे आने के बाद भी इनको थोड़ा जल्दी, अब जैसे बाटा जैसे लेके आएंगे ना तो सारी गायें खाने के लिए तैयार हो जाएगी कि नहीं पहले मुझे दो, पहले मुझे दो, इस तरीके से होता है। तो सारी गैया तो आ चुकी है, और अब वो जो हमारे वहाँ पे जो बचे हुए हैं उनको थोड़ी देर बाद लाएंगे। जैसे आपको पता है दूध निकालते हैं, दूध निकालने के बाद में हमारे सारे वो जो बछड़े हैं, जो ग्याबिन गैया हैं, जो हमारे बुल हैं, वो सब बाद में आते हैं। तो चलो भाई इन सभी को तो हमने बांध दिया है, और अभी तो हमारे फार्म पे गायें दूध देने वाली कमी है, जैसे आपको पता है ना। देखो आप इधर देखो, तीन गाय ये हो गई, तीन ये और चार इस साइड में है, आप देखो। तो बस भाई ये ये गाय है अभी दूध देने के लिए। और पहले जब अपने फार्म पे दूध बढ़ जाता था ना तो हम क्या करते थे, उस साइड शिफ्ट करते थे, पर उस साइड तो अभी शिफ्ट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि सारी हमारी दूध देने वाली गाय है ना वो इसी पार्ट में आ जाती है। आप देखो तो इसी पार्ट में आ गई है। अब देखो इनकी मिल्किंग स्टार्ट हो गई, जैसे हमारी महात्मा से मिल्किंग स्टार्ट होती है, फिर ऐसे करके ऐसे जाते हैं और फिर उधर की दो गैया को हम बाद में लेते हैं। दोस्तों अभी हो चुके हैं रात के साढ़े आठ और हमारे पीछे से सारी गैया चली गई है भाई वहाँ पे सोने के लिए। आप देखो तो हम भी उसी साइड जा रहे हैं, और यहाँ पे जाते जाते भाई बीच में ये देखो दो बैल आ चुके हैं भाई, रास्ता रोक के ही खड़े हैं। ये देखो एक इस साइड खड़ा है और भाई एक इस साइड खड़ा है। तो ये भी रात में यहीं पे रहते हैं भाई, ये आराम से यहाँ पे अभी बैठ जाएंगे। इनके देखो इनके खाने पीने के लिए अभी थोड़े टाइम में इधर आ जाएगा और ये सो जाएंगे फिर। और हम चल रहे हैं अभी हमारी गैयाओं के पास में और देखते हैं जाके भाई बैठी हुई है क्या कर रही है रात में। पहले मुझे आगे देखना पड़ेगा, अभी है ना इधर की लाइटिंग नहीं हुई है, इधर अंधेरा ही है थोड़ा। तो चलो अब चलते हैं और देखते हैं अपनी गैयाओं को कि वो सभी अभी क्या कर रही है, सो तो नहीं गई है वो देखते हैं। तो जाके देखते हैं क्या कर रही है। अरे भाई सब आराम कर रही है अच्छा इधर ये तीन आराम कर रही है, ये तीन खड़ी है, और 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 इधर दो गायें, ये देखो ये भी आराम कर रही है, फिर इधर दो बैठी हुई, मतलब इधर दो खड़ी हुई है। तो अभी हमें इनका गोबर साफ करना है और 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 सारी चीज़ें देखनी है। इधर बछड़ों के साइड देख लेते हैं कि भाई ये सब आराम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। भाई भाई ये बछड़ी ऐसे क्यों सोई हुई है, देखो यार, हाँ अजीब नहीं लग रही थोड़ी? भाई ये तो रिस्पॉन्स भी नहीं दे रही यार बछड़ी। आपको पता है बछड़ी कौन सी? ये अपनी काबरी की बछड़ी है, तो मुझे भी देखना पड़ेगा। रुको हम देखते हैं कि ये बछड़ी ऐसी क्यों सोई हुई है यार, नहीं तो अगर मैं बोलता हूँ तो फिर तो उसको उठ जाना चाहिए था। देखते हैं, रुको अंदर जाके फटाफट से। पहले तो ये गेट लगाते हैं, गेट लग जाए यार, ये लगा है। चलो अब देखते हैं इस बछड़ी को। ओए क्या हो गया यार इसे, हटो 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 भाई, बछड़ी को क्या हो गया, हट हट हट, अरे हट जा। हाँ क्या हो गया, क्या हो गया, हाँ हाँ क्या हो गया, क्या हो गया, अरे अरे आराम से आराम से आराम से। भाई इसने डरा दिया यार मुझे भाई साहब। ऐसे ऐसे कौन सोता है यार, और ऐसे उठाने में भी नहीं उठती यार ये। हाँ पता नहीं यार, अजीब सी बछड़ी है। देखो मुझे देख रही है, हाँ अब मुझे घूर रही है यार कि मुझे उठाने के लिए आ गया ये भाई। और इधर ये, अरे भाई मैं खाने के लिए कुछ लेके नहीं आया हूँ यार, कुछ भी नहीं है अभी मेरे पास में। मैं तो अभी बछड़ों को और बछड़ियों को देखने के लिए आया था। अभी देखो ये ब्लैक वाली इधर अपनी आराम कर रही है, और इधर बाकी हमारी जितनी भी गैयाँ हैं, हमारे नंदी महाराज हो गए और हमारी काजल हो गई, ये सभी इसी साइड में बैठे हुए हैं अभी। तो इनकी साइड नहीं जाते, इनको डिस्टर्ब होगा। और मेनली तो अभी बच्चे को कुछ नहीं हुआ, हमारी बछड़ी को कुछ नहीं हुआ, वो सबसे अच्छी बात है। चलो हम फिर से बाहर निकल जाते हैं। भाई बढ़िया है यार, घूम फिर रही है, परेशान कर दिया ऐसे ही। चलो फिर से गेट लगा देते हैं ये, रुकना ऐसे नहीं लगेगा वो। ये देखो पाँव से उसमें ना ऐसे ग्रिप बनानी पड़ती है फिर लगता है वो। तो चलो फटाफट से गोबर साफ करते हैं। अभी का काम तो सारा हो चुका है, मैंने गोबर भी यहाँ से साफ कर दिया है और अभी मैं मोहिनी के पास में बैठा हुआ हूँ। और ये देखो ये मुझे यहाँ पे बैठने नहीं देगी। और ये रही, अरे भाई गायत्री, और ये दोनों देखो, हाँ अपनी लिलड़ी लिलड़ी दोनों पास में हो गई। इस साइड में राधिका, उस साइड में फिर काबरी, आप देखो। <laughs> और भाई ये अभी यहाँ पे मुझे ऐसे तो बैठने नहीं देगी। तो चलो भाई आज का व्लॉग अगर आपको पसंद आया हो तो शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और कमेंट करके बताना व्लॉग कैसा लगा। और ऐसे इंटरेस्टिंग व्लॉग देखने के लिए यार चैनल को सब्सक्राइब करो, पास वाली घंटी दबाओ। मैं मिलता हूँ हमारे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।